कोरोना काल में लॉक्टाउन की समय से ही स्कूल बंचल रही हैं अभिवावक एक्तिमाही फीसमाफी और आनलाइन क्लास के हिसाब से फीसम कटोती की मांग लगातार कर रही हैं इसी कड़ी में के आर मंगलम स्कूल वैशाली के अभिवावकों ने अपनी मांगों को लेकर प्रदर्शन का नया तरीका अपनाया है अभिवावकों ने हाथ में फूल लेकर स्कूल के गेट पर शांतिपून प्रोटेस्ट किया स्कूल के गेट पर फूलों को रख कर स्कूल प्रशासन की अंतरात्मा को जगाने का प्रयास किया गया अभी कुछ दिन पहले के-र मंगलम स्कूल के अभिभावकों को द्वारा एक विशाल केंडल मार्च भी निकाला गया था अभिभावकों का कहना है कि वो लागातार प्रदर्शन करते रहेंगे जब तक कि उनकी मांगे पूरी नहीं की जाती साथ ही उन्होंने कहा प्रदेश सरकार को अभिभावकों की जायज मांगों को समझना चाहिए और कोरोना वैशुत महामारी में आर्थिक संकट से जूज रहे अभिभावकों को आर्थिक राहत प्रदान करनी चाहिए वाता नापकी आपका नजर्या आपकी आवाज